Karakat लोकसभा क्षेत्र का ये आखिरी गांव है पटनवा। जी हां, बता दें आपको कहीं ना कहीं ये आखिरी जो है सीमा बॉर्डर है और उसी जगह पे हम आए हुए हैं और कहीं ना कहीं यहां से आपको Exit Poll बताने का हम प्रयास कर रहे हैं। हालांकि जो है मेन स्ट्रीम मीडिया आपको लगातार अपडेट दे रही है, लेकिन जमीनी स्तर से जो है Karakat लोकसभा क्षेत्र में पहुंचकर हम आपको अपडेट देने का प्रयास कर रहे हैं कि आखिर पवन सिंह का क्या बहुमत है, राजा राम का क्या है, उपेंद्र कुशवाहा का क्या है। तो धरातल से जो अपडेट है कहीं ना कहीं चौंकाने वाले हैं। आ, बाबा एक अनुभवी हमारे साथ दिख रहा है, क्या लग रहा है बाबा, Exit Poll क्या कह रहा है?
Exit Poll में यही कह रहा है कि यहाँ पवन सिंह निकलेंगे।
पवन सिंह निकलेंगे।
हाँ,
बहुत सारे ऐसे मेन स्ट्रीम मीडिया है जो हरवा भी रहे हैं पवन सिंह को Exit Poll में।
वो तो गलत है, यहाँ पवन सिंह निकलेंगे।
हम्म, धरातल से यही नहीं सामने आ रहा है,
हाँ, पवन सिंह निकलेंगे।
पवन सिंह निकल रहे हैं। अच्छा, कितने वोटों के आसपास से निकल रहे हैं?
पवन अब जितने वोट से निकले लेकिन निकलेंगे।
निकलेंगे पवन सिंह यहां से
लाख वोट से ज्यादा, कम से कम सवा लाख, लाख से कब्बो ज्यादा।
लाख वोट से ज्यादा, सवा लाख।
शेर है भाई, ऐसे ही लाख से कब्बो ज्यादा जीतेगा वो।
अच्छा, यानी कि ये Karakat लोकसभा क्षेत्र का ये आखिरी गांव है, यहाँ के बाद जो है दूसरा लोकसभा क्षेत्र स्टार्ट होता है। तो जो समीकरण जो है यहाँ से कुछ और अच्छा निकल के आने का प्रयास कर रहे हैं हम लोग। क्या समझ में आ रहा है यहाँ पे?
जी, यही समझ में आ रहा है कि लास्ट बॉर्डर है और यहाँ से फिर सासाराम का शुरू हो जाता है।
हम्म हम्म
तो मैं बता दूं मीडिया वाले को, गलत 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 न्यूज निकाल रहे हैं, तो आप पैसा खाकर और गलत गलत स्टेटमेंट निकाले, ये बहुत गलत बात है आप लोगों का। आप लोगों का काम है सच्चाई दिखाना, तो आप सच्चाई दिखाइए गांव-गांव घूमकर। जैसे ये आए हैं हमारे The Bharat Patrika के जो हमारे मीडिया भाई हैं, इनको बहुत बहुत धन्यवाद कि यहाँ पूरे गांव-गांव घूमकर और स- सबसे स- सर्वे करके आंकड़ा निकाल रहे हैं।
सर्वे कर,
तो आ, आप लोग आप लोग एसी में बैठकर और कुछ भी बोले जा रहे हैं कि ये फलना जीत गया फलना हार गया।
और कहीं ना कहीं जो है, हाँ
कैसे भाई, वोट हम दिए हैं और आप लोग जीता हरा रहे हैं, ये बहुत बड़ी ए, गलत बात है।
हाँ, और कहीं ना कहीं जो है इस ये सभी चीजों को लेकर लोगों के मन में बैठ रहा था कि आखिर जो है आंकड़ा क्या सामने आ रहा है, क्योंकि जो है मेन स्ट्रीम मीडिया आप तक पहुंची है।
आंकड़ा सबसे बड़ा सामने है, पवन सिंह विजयी हो रहा है।
हाँ,
लगभग तीन लाख सत्तर हजार वोटों से पवन सिंह पूर्ण मतलब यहाँ से मतलब जीत रहे हैं, निकल रहे हैं।
पवन सिंह यहां से निकल रहे हैं, अनुमान यही बता रहा है, निश्चित है।
अनुमान ये निश्चित है, फिक्स है, मतलब कि ये सोच लीजिए कि तरह से पूर्णतः एकदम जीत घोषित हो गया।
अच्छा,
बस जाके उनको संसद भवन में दिल्ली बैठना है, बस यही दिल्ली बैठना है।
बस दिल्ली जाके बैठना है।
और यही बता दें कि हमारा जो गांव है, ये हमारे गांव लोकसभा, विधानसभा, यहाँ तक कि बता दें कि ब्लॉक विकास सब चीज़ का बॉर्डर है।
अच्छा,
नियम तो अगर माने, अगर संवैधानिक रूप से माने तो ये रेड एरिया के ऊपर घोषित किया जाता है, क्योंकि कोई भी सीमा अगर संसदीय क्षेत्र से अलग होता है तो रेड एरिया के अंदर आता है।
हाँ,
तो ये तो हमारा रेड एरिया हो गया। इसमें बाकी जो पहले के जीते हुए जितने भी कैंडिडेट, जैसे कि ये महाबली हो गए, उपेंद्र कुशवाहा जी हो गए, हम लोग खुद उपेंद्र कुशवाहा को वोट दे के जीता हुए आदमी हैं पिछले बार।
हम्म। हम्म। पिछले बार। हम्म।
लेकिन आज तक मतलब मेरे गांव के जितने के लोग तो बोल रहे हैं हम उपेंद्र कुशवाहा देखे तक नहीं आज तक, खुद हम भी नहीं देखे हैं,
अच्छा, आज तक आप लोगों ने देखा ही नहीं उपेंद्र कुशवाहा को।
देखा नहीं है। मैं यहाँ तक महाबली को, Rajaram को तो नाम भी नहीं सुनते थे, हम जानते थे।
अच्छा ना,
हर रोज, हर साल, हर सप्ताह आते थे हमारे गेस्ट हाउस में और यही चौराहा से गुजरते थे, लेकिन उतर के जो जनता उनको जिताई थी उनसे हाल चाल लेने का टाइम नहीं था।
अच्छा, हाँ, हम्म, अच्छा,
अब उतना व्यस्त नेता है तो भाई उनको बिजनेस करना चाहिए, बिजनेसमैन इतना व्यस्त होता है
हाँ,
व्यस्त होता है।
थोड़े।
राजनीति को तो उनको आना नहीं चाहिए, क्योंकि
अच्छा, तो किस मुद्दे पे इस बार आप लोग वोट किए, क्या सोचकर पवन सिंह को जीता?
विकास के मुद्दे पर हम लोग वोट किए हैं पवन सिंह को।
विकास के मुद्दे पे क्या क्या जो है उम्मीदें हैं पवन सिंह से आप लोगों को
देखिए संसदीय क्षेत्र से जो भी नियम नियम अनुसार जो भी फंड आता है वो फंड हमें पवन सिंह के द्वारा गांव-गांव में मिलेगा, यही
जो अभी तक कोई।
मिलेगा, यही उम्मीद से आप लोग वोट कर रहे हैं।
उम्मीद है हमसे। अब जो संसदीय क्षेत्र से बाहर है उससे तो उम्मीद नहीं कर सकते हैं, उसका
बिल्कुल बिल्कुल नहीं।
सबसे बड़ा
उम्मीद इसी से कर सकते हैं।
हाँ,
सबसे बड़ा मुद्दा है कि पवन सिंह बोले हैं कि मेरा जो भी सैलरी है ए, एक लाख जो मिलेगा, हम उस पैसे का हम कुछ भी नहीं, एक रोटी तक नहीं खाएंगे।
कुछ भी नहीं, एक रोटी तक नहीं खाएंगे, यही बोले थे उन्होंने। हम्म
यही ब, बहुत बड़ी मुद्दा है।
हम्म
और दूसरा है कि विकास क्या पहला पहला ही विकास कर गया कि पूरा का, Karakat ट्रेंड कर गया पूरा ऑल इंडिया में, तो विकास तो यहीं से शुरू हो गया।
हम्म। और कहीं ना कहीं जो है एक छोटे छोटे बच्चे जो है वन टू में पढ़ते हैं, उनको भी पता है कि पवन सिंह यहाँ से चुनाव लड़ रहे थे।
जी बिल्कुल, प- जी बिल्कुल, हमारे हिसाब से तो जैसे पवन सिंह जी हैं, इस बार अच्छे से अच्छे खासे वोटों से जीतने वाले हैं।
क्या आंकड़ा सामने आ रहा है? हम्म
देखिए, हम चाहते थे कि हमारे जो नेता हों थोड़ा युवा हों और चाहते थे कि हमारे एरिया में डेवलपमेंट हो, बट अभी तक ऐसा हो नहीं पाया था।
हम्म हम्म
तो हम चाहते थे कि इस बार कोई एक नए चेहरे को हम सामने लाए, बट जैसे जितना मेहनत पवन सिंह ने किया है, इस बार वो डिजर्विंग है, इस बार वो जीतना चाहते हैं और जीतना जीतेंगे।
हम्म इस बार हम्म जीतेंगे। कल जो है नतीजे भी सामने आएंगे ही।
ये हम बिल्कुल कल नतीजे सामने आएंगे, हम लोग तैयार हैं उसके लिए, खुशियाँ भी मनाएंगे, हम लोग मिठाई उठाई सब बांटेंगे।
हाँ हाँ,
बट लेकिन हाँ, हम चाहते थे कि हाँ जीते वो, और चाहिए भी उम्मीद करेंगे कि वो हमारे एरिया में डेवलपमेंट करे।
डेवलपमेंट भी करेंगे।
बिल्कुल।
तो कल जीत के लिए तैयारी वारी कर रहे हैं बाबा,
पूर्णतः पूर्णतः
हाँ हाँ।
मिठाई उठाई बांटेंगे,
अरे पूछिए मत।
मिठाई बम पटाखा के साथ
हैं, पड़ाका उड़ाका भी लाएंगे।
हाँ हाँ खुशी से सब कुछ सब कुछ है।
जी।
हाँ,
यहाँ तक कि डीजे का भी बोल दिया गया है कि डीजे यहाँ पर लगेगा, मंदिर के सामने बजेगा
हाँ।
अच्छा,
और डीजे के साथ पूरा खुशियाँ मनाई जाएगी, मिठाइयों
पूरा गांव खुशियां मनाएगा।
हाँ हाँ।
पूरा गांव, पूरा गांव ने पूरा लोकसभा क्षेत्र, लोकसभा क्षेत्र के अंदर जितने जी सब यहाँ बगल में दुकान है, चौक पे, हमारा चौक पे, चौक पे दुकान से ऑर्डर हो गया है।
अच्छा अच्छा, तो लड्डू उड्डू का ऑर्डर कर दिए? अच्छा, हाँ
कल जीत जैसे ही घोषित निर्धारित होता है
आज रात से ही बनना स्टार्ट हो जाएगा
हाँ, अच्छा
बस हो जाएगा।
लड्डू, आज रात से बनना स्टार्ट हो जाएगा और कल ताज़ा ताज़ा मिलेगा।
अच्छा
आप भी आइए, आप भी खाइए। बारह बजे तक एकदम क्लियर है, जीत रहा है।
अच्छा। आज जो लोग हरवा रहे हैं Exit Poll में उनको नहीं खिलाइएगा।
उनको भी उनको भी खिलवाएंगे,
उनको भी
उनको भी
ऐसा थोड़ी है।
खिलाएंगे, मुंह में ठूस देंगे।
थोड़ा बता देना चाहते हैं कि
हाँ, कि एक
<laughs>
थोड़ा
बार सामने से देखिए आप लोग।
अरे भाई एक बार तो आप मुंह मीठा कीजिए, कोई अच्छा आदमी आया है, युवा आया है, विकास करने आया है, ऐसा लोग रोज रोज थोड़ी आता है।
हम्म, हाँ
साला हम लोग ट्रेंडिंग में आ गए।
जमीनी से जुड़ा हुआ नेता हुआ है, अभिनेता से नेता बनने जा रहे हैं, क्या कमी है उनके पास?
हाँ, हम्म
कुछ नहीं है। यहाँ तक अपना वेतन को भी जब जनता में बांटने के लिए अगर वो बोल दिए हैं तो लिखित रूप से, लिखित रूप से भी दे दे।
हम्म। हाँ।
सोशल मीडिया का जमाना है, सभी लोग देख रहे हैं, जब अपने बोल रहे हैं
बिल्कुल बिल्कुल। और कहीं ना कहीं उनकी माता जी ये भी बोली कि मेरा बेटा को जो है हम Karakat के लोगों को सौंप रहे हैं, और पवन सिंह ने यह कहा कि हम यही घर बनाएंगे, हमारा आधार कार्ड पे भी एड्रेस चेंज हो जाएगा, Karakat का एड्रेस हो जाएगा।
जी जी वैसे भी देखिए, देखिए सबसे बड़ी सबसे बड़ी चीज है Karakat है। Karakat से पहले ये हमारा शाहाबाद क्षेत्र था, है तो पवन सिंह शाहाबाद के ही।
हम्म हम्म
उपेंद्र कुशवाहा कहाँ उस पार से आ गए इस पार, आए
अच्छा
उजियारपुर से आ गए यहाँ पे।
उजियारपुर
हाँ हाँ
ए आओ कर लो भाई, देखिए देखिए
से यहाँ आ गए, उनका क्या है यहाँ पे?
अच्छा।
आपको हम दिखाते हैं एक मेरा युवा मित्र, जो कि अगर अगर कोई कह दे कि पवन सिंह हार रहे हैं, अगर कोई कह दे भाई लड़ जाता है भाई, तब
हाँ। आइए आइए इधर आ जाइए। हाँ। हाँ हाँ ऐसा बात है क्या?
एकदम सही बात है।
हाँ तो क्या लग रहा है इस बार आंकड़ा कितना का होगा?
आंकड़ा कम से कम पचास हज़ार एबव से वोट से जीतेंगे।
पचास हजार से ज्यादा वोट से जीत रहे पवन सिंह।
जी।
टोटल तीन लाख सत्तर हजार लगभग
तब लड्डू वड्डू बनवा रहे हैं,
एकदम बनेगा, लड्डू का जो मंतौन बनेगा।
हाँ पार्टी उटी होगा पूरा,
बहुत विधिवत तरीका से होगा।
क्या बात है। कल देखिए नतीजा का सभी लोगों को इंतजार है, इनके मन में पहले से ही है कि पवन सिंह जीत गए हैं, खाली जो है बस रिजल्ट आने की देरी है।
इंतजार नहीं है, वो जीत गए। हाँ बस खाली है कि कल वो मिल जाएगा साइन वाइन करके।
अच्छा कल सर्टिफिकेट का इंतजार हो रहा है, बाकी तो पवन सिंह जीत रहे हैं, आप लोग यही कह रहे हैं।
सर्टिफिकेट मिल जाएगा, बस सर्टिफिकेट मिल जाओ, कंफर्म है, कंफर्म है, क्योंकि हम लोग जनता है, हम लोग वोट मारे हैं और सभी जगह घूम घूम के देख रहे हैं।
हाँ हाँ। हम्म
आप तो मीडिया वाले हैं, आपको तो ग्राउंड लेवल पर सभी जगह हर एक गांव में जाना है, देखना है, आपको तो और हमसे ज़्यादा जानकारी होगा।
बिल्कुल।
हम भी अपने रिलेटिव, दोस्त, यार, मित्र जितने भी हैं सबसे फ़ोन पे आकर बात कर रहे हैं, कहाँ किनका कितना वोट मिला।
हम्म
सभी जगह से तो पहुँच गया आ रहा है पॉजिटिव, निगेटिव तो कहीं सुनने को नहीं मिल रहा है।
अच्छा।
जो बाकी जो मीडिया वाले हैं वो बोल रहे हैं कि पवन सिंह कहीं से हार रहे हैं, वो हार रहे हैं, ये भ्रम में ना रहें।
हम्म हम्म
पवन सिंह यहाँ से विजयी हो रहे हैं, विजयी हो रहा है और तीन लाख सत्तर हजार के लगभग वोट उनका आ रहा है, ठीक ना।
यहाँ से विजयी हो रहे हैं। अच्छा
बाकी जो है लगभग इतने पीछे के जो इनके प्रत्याशी हैं उनसे लगभग साठ से सत्तर हजार से ऊपर से आगे
हाँ। पवन सिंह आगे निकल रहे हैं।
ए लाख से
निकल रहे हैं।
हाँ क्या बात है।
बेसी कब्बो सवा लाख, सवा शेर है ना जी।
तो चलिए देखिए, हाँ जीत जीत होता है।
जीत जीत होता है, जीत।
और ये सभी लोगों का अनुमान जो है एक Exit Poll के हिसाब से देखें तो ये मान के चलिए यहाँ पे अगर 50 लोग हैं तो 50 लोग में भी 50 लोग पवन सिंह को सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके हिसाब से अगर आप आंकड़ा निकालेंगे, जिस भी वीडियो में आप देखेंगे तो पवन सिंह आगे निकल रहे हैं। एक अनुमानित Exit Poll के हिसाब से तीन लाख सत्तर हजार के आसपास पवन सिंह को वोट आ रहा है। वहीं जो है राजाराम को ती, तीन लाख पच्चीस तीस हजार और उपेंद्र कुशवाहा को दो लाख चालीस पचास हजार के आसपास। ये अनुमानित सर्वे के हिसाब से ग्राउंड जीरो से पता चल रहा है। फिलहाल ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जाके अपना सुझाव जरूर रखिएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।